जय हिंद भाई सभी को। भाई लोग, बहुत दिनों से एक वैकेंसी का इंतज़ार अभी करते करते लगभग तीन साल बीत चुके हैं। मैं बात कर रहा हूँ S S B head constable ministerial दो हज़ार इक्कीस में जो आया था एक सौ पंद्रह वैकेंसी। ये वैकेंसी काफ़ी दिनों से पेंडिंग पड़ा है। एक दो बार इसका जो है रिक्रूटमेंट कराने का भी नोटिस आया था, लेकिन अभी तक इसे सक्सेसफुली कंडक्ट नहीं कराया गया। इसका एक भी प्रोसेस यानी जो फिजिकल होता है पहले P S T P E T, वो भी यहाँ पर कंडक्ट नहीं करवाया गया। तो भाई लोग, अभी एक और अपडेट आया है जिसमें ये बताया जा रहा है कि ये जो फिजिकल है S S B head constable ministerial का, वो जल्द ही शुरू हो सकता है। ये अगस्त का महीना चल रहा है, अगस्त का लगभग ख़त्म होने वाला है और सितंबर में आपका जो है पी एस टी और पी ई टी होने का पूरा पूरा चांस है। ठीक है, देखो भाई लोग, एक बात आप समझो, जो भी यूट्यूबर आपको बता रहा है, चाहे वो किसी का भी नोटिस दिखा दे, ठीक है, कोई भी किस टाइप का भी नोटिस दिखा दे, बोले कि ये ऑफिशियल नोटिस है, ये है वो है, जब तक आपको ऑफिशियली साइट पे कुछ भी अपडेट नहीं मिलता ना, तब तक आप उसे रियल हंड्रेड परसेंट रियल नहीं मान सकते। ठीक है, मतलब हाँ, हो सकता है ये कोई मतलब किसी बंदे ने नोटिस जो है वो वायरल कर दिया हो या फिर पब्लिश कर दिया हो, तो बात यह है कि इसे आप हंड्रेड परसेंट रियल नहीं मान सकते, खास करके एस एस बी में। तो एस एस बी में लगभग इतना सा डिले हो चुका है, तीन साल का डिले हो चुका है। और जैसे कि आपको पता है, ट्रेनिंग कैलेंडर में मेंशन था कि दिसंबर मंथ में जो है ट्रेनिंग करवाएगा S S B head constable ministerial का, तो उसी हिसाब से मेरे को नहीं लगता कि दिसंबर में ट्रेनिंग हो पाएगा। क्योंकि देखो भाई लोग, अभी तीन तीन महीना चार महीना साढ़े तीन चार महीना जो है बचा है दिसंबर मंथ में, तो इसी के अंदर एस एस बी पूरा प्रोसेस कंप्लीट करवाए, फिर फिजिकल रिटीन वगैरह सब कुछ करवा के वो ज्वाइनिंग दे दे दिसंबर को, ये होना थोड़ा सा मुश्किल है। हो सकता है अगर वो चाहे तो कर सकता है, मतलब डिपार्टमेंटली कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना। एक महीने में कंप्यूटर और जो है रिटीन वगैरह मेडिकल वगैरह वो एक में एक ही महीने में ख़त्म कर सकता है। एक नोटिस मैं आपको दिखा रहा हूँ जो आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, किसी भी यूट्यूब चैनल पे आपने देखा होगा, अगर आप फॉलो करते हैं किसी भी यूट्यूब को हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए, तो आपने देखा होगा कि एक नोटिस दिखा रहे हैं, ठीक है। मैं भी वो आपको नोटिस दिखा देता हूँ। ये एक सर्कुलर नोटिस है, मतलब डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट जो है ये सर्कुलेट होते रहता है ये नोटिस वगैरह, ठीक है। वो जो ऑफिशियली हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल या फिर जो भी ऑफिस वर्क करते हैं ना, उनको ये चीज़ अच्छे से पता होगा कि ये क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो मैंने जितना भी जांच पड़ताल किया है इस नोटिस के बारे में कि ये फेक है या रियल है, तो देखिए भाई लोग, ये नोटिस रियल है, ठीक है, नोटिस रियल है, लेकिन हमने क्या है कि पहले हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के लिए पहले भी एक दो नोटिस हमने हम लोगों ने देखा है जिसमें कि मेंशन किया गया था फिजिकल इस टाइम से स्टार्ट होगा, इस टाइम से फिजिकल जो है P S T P A T करवाया जाएगा, तो उस हिसाब से नहीं हुआ। तो एक बार फिर ये जो नोटिस है ये सर्कुलर हो रहा है कि पी एच टी और पी एस टी हो सकता है। और इस नोटिस में आप लोग देखोगे मेंशन है constable to S I non G D post दो हज़ार तेईस, जो कि आपका एसएसबी ट्रेड्समैन का, ठीक है, ट्रेड्समैन का जो मेडिकल बचा हुआ है उससे करवाने का लिए करवाने के लिए भी नोटिस ये है। और पीएसटी पीईटी जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का बचा हुआ है, ये दो रिक्रूटमेंट अभी एसएसबी के पास है, ये दो रिक्रूटमेंट अभी एसएसबी के पास है जो एसएसबी इसे कंडक्ट करवाएगा आने वाले टाइम पे, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि ये जो नोटिस है ना, ये आप हंड्रेड परसेंट इसको रियल नहीं मान सकते, ठीक है, हंड्रेड परसेंट इसको हम लोग रियल नहीं मान सकते। और ये मैं कह नहीं कह रहा हूँ कि ये फेक है, ठीक है, तो ये फेक नोटिस भी नहीं है। बस मैं इतना कहना चाहता हूँ कि ये जो लिखा है यहाँ पर, जो started like to be started shortly at various field formation, मतलब इस लेटर का ये मतलब है कि एसएसबी जो है वो अपने हेडक्वार्टर से परमिशन मांग रहा है कि ये जो भर्ती है ये दोनों पेंडिंग है, हम इसे करवाना चाहते हैं और इसके लिए हमको आप परमिशन दीजिए। तो ये दो भर्ती ये रेडी है, ठीक है। तो ये दो भर्ती जो है ये दोनों प्रोसेस में है, S S B head constable ministerial और जो है कांस्टेबल ट्रेड्समैन वाला। तो मेरे को लगता है कि सितंबर में ना, तो या तो फिर एसएसबी ट्रेड्समैन वगैरह जो पोस्ट था दो हज़ार तेईस का वो स्टार्ट हो सकता है, या फिर आपका जो head constable ministerial P E T और पीएसटी ये स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। ये दोनों में से आ, मेरे को लगता है कि जो आ, पहले जो है एसएसबी ट्रेड्समैन का मेडिकल वगैरह बा, बाकी है, डीएमई और आरएमई, वो करवा सकता है एसएसबी, उसके साथ ही पीईटी पीएसटी भी करवा सकता है जो हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का है, ठीक है। तो भाई लोग, मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि डिपार्टमेंट से मेरे को आ, मेरे जो जानकार हैं या फिर रिश्तेदार हैं, तो उन्होंने बताया कि हाँ अभी ये दो पेंडिंग पड़ा है और इसको करवाने के लिए एसएसबी जो है अभी लगा हुआ है कि परमिशन वगैरह ग्रांटेड हो जाए तो इसे सक्सेसफुली कंडक्ट करवा ले, ठीक है ना। तो आप लोग मेरे बात मानो तो आप लोग रनिंग वगैरह स्टार्ट कर दो, क्योंकि हो सकता है भाई लोग, ठीक है ना, हो सकता है कि ये सितंबर में आपको एडमिट कार्ड दे दे, प्रोवाइड कर दे और फिर फिजिकल के लिए बुला ले, क्योंकि एसएसबी का कोई भरोसा नहीं है। वो एडमिट कार्ड देता है सिर्फ सात आठ दिन पहले या फिर दस या पंद्रह दिन पहले एडमिट कार्ड छोड़ देता है, उसके बाद सीधा पीईटी पीएसटी, ठीक है, फिर उसका प्रोसेस जो है वो बहुत ही जल्द चालू होने लग जाता है। तो इस हिसाब से आप लोग देख लो। और ये जो है यहाँ पर जो सेंटर वगैरह बनाए गए हैं, ये सेंटर बिल्कुल सही है, यहाँ पर ही पीएचडी पीएचडी होना है और डीएमई आरएमई के लिए भी ये जो सेंटर है ये भी सही है, ठीक है। तो बस इतना ही भाई सूचना था आज का। तो अगर कोई मेरे को अपडेट आता है तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक ले जय हिंद।